इकाई चार, प्राचीन भारत में महिलाओं की स्थिति तथा उनके अधिकार। चार दशमलव एक, प्रस्तावना। चार दशमलव दो, उद्देश्य। चार दशमलव तीन, प्राचीन भारत में स्त्रियों की स्थिति। चार दशमलव चार, स्त्री धन। चार दशमलव पाँच, स्त्री का संपत्ति पर अधिकार। चार दशमलव छह, सारांश। चार दशमलव सात, तकनीकी शब्दावली। चार दशमलव आठ, स्वमूल्यांकित प्रश्नों के उत्तर। चार दशमलव नौ, संदर्भ ग्रंथ सूची। चार दशमलव एक शून्य, सहायक व उपयोगी पाठ्य सामग्री। चार दशमलव एक एक, निबंधात्मक प्रश्न। पृष्ठ दो सौ तिरपन। चार दशमलव एक, प्रस्तावना। भारतीय सामाजिक व्यवस्था में स्त्रियों का स्थान महत्वपूर्ण रहा है। हिंदू समाज में उनका सम्मान और आदर प्राचीन काल से आदर्शात्मक और मर्यादा युक्त था। उनकी अवस्था पुरुषों के सदृश थी। वे अपना मनोनुकूल आत्मविकास और उत्थान कर सकती थीं। उन्हें विवाह, शिक्षा, संपत्ति आदि में अधिकार प्राप्त थे। कन्या, पत्नी, वधू और माँ के रूप में किए गए उनके कार्य परिवार और समाज में आदृत थे। उनके प्रति समाज की स्वाभाविक निष्ठा और श्रद्धा रही है। भारतीय धर्मशास्त्र में नारी सर्वशक्ति संपन्न मानी गई तथा विद्या, शील, ममता, यश और संपत्ति की प्रतीक समझी गई। गृह की सामग्री के रूप में उसे प्रतिष्ठापित किया गया तथा घर के अन्य सदस्यों को उसके शासन में रहने के लिए निर्देशित किया गया। धीरे धीरे समाज में उसका महत्व इतना बढ़ा कि उसके बिना पुरुष अपूर्ण और अधूरा समझा गया। शास्त्रकारों का कथन है कि केवल पुरुष कोई वस्तु नहीं, अर्थात वो अपूर्ण रहता है, किंतु स्त्री, स्नेह तथा संतान ये तीनों मिलकर ही पुरुष होता है। स्त्री पुरुष की शरीरार्थ और अर्धांगिनी मानी गई तथा श्री और लक्ष्मी के रूप में वो मनुष्य के जीवन को सुख और समृद्धि से दीप्ति और पूंजित करने वाली कही गई। उसका आगमन पुरुष के लिए शुभ, सौरभमय और सम्मानजनक था, जिसके संपर्क में उसका व्यक्तित्व मुखर और सन्निविष्ट हो उठता था। स्त्रियों की दशा में युग के अनुरूप परिवर्तन होता रहा है। भारत की प्राचीनतम सभ्यता सैंधव सभ्यता के धर्म में मातृ देवी को सर्वोच्च पद प्रदान किया, उससे इसके सामाजिक स्तरीकरण का आभास होता है। चार दशमलव तीन, प्राचीन भारत में स्त्रियों की स्थिति। वैदिक युग में उनकी अवस्था अत्यंत उन्नत और परिष्कृत थी। उनके सामाजिक तथा धार्मिक अधिकार पुरुषों के ही समान थे। विवाह एक धार्मिक संस्कार माना जाता था। दंपत्ति घर के संयुक्त अधिकारी होते थे। लेकिन कहीं-कहीं राजनीतिक अस्थिरता और सामाजिक संकीर्णता के कारण उनकी स्थिति में परिवर्तन दिखाई पड़ता है। लेकिन कुछ उदाहरण ऐसे मिलते हैं जहां पिता विदुषी एवं योग्य कन्याओं की प्राप्ति के लिए विशेष धार्मिक अनुष्ठान का आयोजन करता था। कन्या को पुत्र सदृश शैक्षणिक अधिकार एवं सुविधाएँ प्राप्त थीं। कन्याओं का उपनयन संस्कार होता था तथा वे भी ब्रह्मचर्य का जीवन व्यतीत करती थीं। ऋग्वेद में ऐसी स्त्रियों के नाम मिलते हैं जो विदुषी तथा दार्शनिक थीं और उन्होंने कई मंत्रों एवं ऋचाओं की रचना भी की थी।
विश्ववारा को ब्रह्मवादिनी तथा मंत्र दृष्टि कहा गया है, जिसने ऋग्वेद के स्रोत की रचना की थी। घोषा, लोपामुद्रा, शाश्वती, अपाला, इंद्राणी, सिकता आदि विदुषी स्त्रियों के नाम ज्ञात होते हैं। ऋग्वेद में बृहस्पति तथा उनकी पत्नी की कथा का उल्लेख मिलता है। बृहस्पति अपनी पत्नी को छोड़कर तपस्या करने गए, किंतु देवताओं ने उन्हें बताया कि पत्नी के बिना अकेले तप करना अनुचित है। इस प्रकार स्त्री पुरुष की ही तरह तपस्या करने की अधिकारिणी थी। हिंदू जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में वो समान रूप से आदृत और प्रतिष्ठित थी। शिक्षा, धर्म, व्यक्तित्व और सामाजिक विकास में उनका योगदान महान था। वो स्वतंत्रतापूर्वक शिक्षा ग्रहण करती थी और स्वच्छंदतापूर्वक विचरण करती थी। नववधु श्वसुर गृह की सामग्री होती थी। वस्तुतः स्त्री और पुरुष दोनों यज्ञ रूपी रथ के जुड़े हुए दो बैल थे। वैदिक युगीन शिक्षा के क्षेत्र में उनका स्थान पुरुषों के समकक्ष था। शिक्षिता कन्या की प्राप्ति के लिए विशेष अनुष्ठान का आयोजन किया जाता था। पुरुषों की तरह वो भी ब्रह्मचर्य का जीवन व्यतीत करती हुई शिक्षा ग्रहण करती थी। महिला छात्राओं के दो वर्ग थे, ब्रह्मवादिनी जो आजीवन एक निष्ठता के साथ विद्याध्ययन में लगी रहती थी, जबकि दूसरा वर्ग सद्योद्वाहा का था, जो विवाह के समय तक ही विद्याध्ययन करती थी। कन्याओं का विवाह प्रायः पंद्रह सोलह वर्ष की आयु में होता था। समाज में सती तथा पर्दा प्रथा जैसी किसी प्रथा का प्रचलन नहीं था। धीरे धीरे वैदिक कर्मकांड की भी जटिलता बढ़ती गई और याज्ञिक कार्यों में शुद्धता और पवित्रता के नाम पर आडंबर का बोलबाला बढ़ता गया। फलस्वरूप स्त्रियों को याज्ञिक कार्यों से अलग रखने का उपक्रम किया जाने लगा तथा उन्हें वैदिक मंत्रों के उच्चारण के उपयुक्त नहीं माना गया। उत्तर वैदिक काल में भी स्त्रियों की दशा पूर्ववत बनी रही। यद्यपि अथर्ववेद में एक स्थान पर कन्या को चिंता का कारण बताया गया, किंतु उनकी स्थिति संतोषजनक बनी रही। उनकी शिक्षा पर विशेष ध्यान दिया जाता था, उपनयन संस्कार भी होता था तथा ब्रह्मचर्य आश्रम में रहते हुए वो अध्ययन करती थीं। पृष्ठ 255 अथर्ववेद में वर्णित है कि ब्रह्मचर्य द्वारा ही कन्या योग्य पति को प्राप्त करने में सफल होती है। विवाहिता स्त्री को यज्ञों में भाग लेते हुए पाते हैं। कुछ स्त्रियों ने धर्म एवं दर्शन के क्षेत्र में विद्वत्ता एवं निपुणता प्राप्त कर ली थी। इस युग में व्यावहारिक शिक्षा में वे नृत्यगान, चित्रकला आदि विधाओं की शिक्षा ग्रहण करती थीं। कन्याओं के गुरुकुल में शिक्षा प्राप्ति हेतु भेजने की प्रथा समाप्त हो गई तथा घर पर ही शिक्षा देने का समर्थन किया गया। वे अब केवल पिता, भाई आदि से शिक्षा ग्रहण कर सकती थीं। ऐसी स्थिति में केवल कुलीन परिवार की कन्याएँ ही शिक्षा प्राप्त कर सकती थीं। कन्या का विवाह वयस्क होने पर होता था। कभी कभी वे स्वयं पति का चुनाव करती थीं। क्षत्रिय समाज में स्वयंवर प्रथा विद्यमान थी।
सती प्रथा का अभाव था तथा विधवा विवाह होते थे। स्त्रियों का सामाजिक समारोहों में जाना बंद हो गया था। स्त्री के धन संबंधी अधिकार को मान्यता नहीं प्रदान की गई। डॉक्टर ए एस अल्तेकर का विचार है कि वैदिक काल की राजनैतिक आवश्यकताएँ ही प्रागैतिहासिक सती प्रथा की समाप्ति तथा नियोग एवं पुनर्विवाह को मान्यता प्रदान किए जाने के लिए उत्तरदायी थीं। ब्राह्मण तथा उपनिषद ग्रंथों के अध्ययन से पता चलता है कि इस काल में स्त्री की दशा संतोषजनक थी। शतपथ ब्राह्मण से विदित होता है कि गृह कार्यों एवं उत्तरदायित्वों के निर्वाह में स्त्री पुरुष की समान भागीदार होती थी। अविवाहित व्यक्ति यज्ञों तथा धार्मिक कर्मकांडों का अनुष्ठान करने योग्य नहीं था। यज्ञों के अवसर पर मंत्रों के गायन का कार्य वस्तुतः पत्नी द्वारा ही संपन्न होता था। उपनिषद काल में कई महिलाओं को दार्शनिक श्रेणी में पाते हैं। इस काल में दर्शन जैसे गूढ़ विषयों में स्त्रियों के पारंगत होने का प्रमाण मिलता है। याज्ञवल्क्य की पत्नी मैत्रेयी विख्यात दार्शनिका थीं, जिसकी रुचि सांस्कारिक वस्तुओं और अलंकारों में न होकर दर्शन शास्त्र में थी। उसने अपने पति की संपत्ति में अपने अधिकार को अपने पति की दूसरी पत्नी के हित में त्याग कर केवल ज्ञान व्याप्त करने की याचना की थी। जनक की राज्यसभा में होने वाली विद गोष्ठी में गार्गी ने अपनी अद्भुत तर्क शक्ति से याज्ञवल्क्य जैसे महर्षि को चौंका दिया तथा अपनी पृच्छाओं से उन्हें ही नहीं बल्कि पूरे विद्वत समाज को स्तब्ध कर दिया। इस काल में कुछ महिलाएँ आजीवन ब्रह्मचर्य व्रत का अनुष्ठान करती हुई दर्शन का अध्ययन करती थीं। अनेक शिक्षित महिलाएँ अध्यापन कार्य का भी अनुसरण करती थीं। ब्राह्मण ग्रंथों से पता चलता है कि स्त्री पुरुष की अपेक्षा दुर्बल एवं कामुक मस्तिष्क की होती है तथा बाह्य आकर्षणों के प्रति आसानी से लुभा सकती है। ललित कलाओं के प्रति भी उनका विशेष आकर्षण हुआ करता था। पृष्ठ दो सौ छप्पन। सूत्र काल में इनकी दशा पतनोन्मुख हो गई। इनका जन्म अभीष्ट नहीं था। इनका उपनयन संस्कार नहीं होता था। विवाह के अलावा वे किसी अन्य संस्कारों में वैदिक मंत्रों का उच्चारण नहीं करती थीं। उनकी विवाह की आयु कम कर दी गई, जिससे उनका विधिवत शिक्षा ग्रहण करना कठिन हो गया। उनका विवाह नौ से लेकर बारह वर्ष तक की आयु में किया जाने लगा। उनको शूद्र की श्रेणी में रखा जाने लगा। सभी याज्ञिक अनुष्ठानों से उन्हें वंचित कर दिया गया। कुलीन परिवारों की स्त्रियों को शिक्षा दी जाती थी। राज परिवार की महिलाएँ भी शिक्षित होती थीं। उन्हें ललित कलाओं जैसे संगीत, नृत्य, चित्र, मालाकारी आदि की विधिवत शिक्षा प्रदान की जाती थी। वात्स्यायन ने कामसूत्र में लिखा है कि स्त्रियों को चौसठ कलाओं में दक्ष होना चाहिए। सूत्रकाल में स्त्रियों की स्वतंत्रता पर प्रतिबंध लगाया गया। वशिष्ठ ने मत व्यक्त किया है कि स्त्री स्वतंत्रता के योग्य नहीं है। बचपन में पिता, युवावस्था में पति तथा वृद्धावस्था में पुत्र उसकी रक्षा करते हैं। मनु आदि कुछ अन्य स्मृतिकारों ने इस मत का समर्थन किया है।
मनु ने कहा है कि पति के दुराचारी तथा चरित्रहीन होने की दशा में भी पत्नी का कर्तव्य है कि वो देवता के समान उसकी पूजा करे। महाकाव्य काल में स्त्रियों की स्थिति संतोषजनक थी। रामायण में सीता का विचरण तथा महाभारत में द्रौपदी का भ्रमण उनकी उन्मुक्तता एवं स्वच्छंदता को व्यक्त करता है। सामाजिक और धार्मिक गतिविधियों में उनका महत्वपूर्ण योगदान था। उनके प्रति समाज की उदांत भावना थी। महाभारत में भीष्म पितामह का कथन है कि स्त्री को सर्वदा पूज्य मानकर उससे स्नेह का व्यवहार करना चाहिए। जहाँ स्त्रियों का आदर होता है, वहाँ देवताओं का वास होता है। उनकी अनुपस्थिति में सभी पूर्ण कार्य अपवित्र हो जाते हैं। रामायण में भी सीता के लिए आदर और सम्मान की बातें कही गई हैं। ईसा पूर्व दूसरी शताब्दी से लेकर तीसरी शताब्दी तक का समय उत्तरी भारत में विदेशी आक्रमणों का काल रहा, जिससे समाज में भारी अव्यवस्था फैल गई। इसने स्त्रियों की स्थिति को प्रभावित किया, नियोग तथा पुनर्विवाह की प्रथा बंद हो गई। स्त्रियों के लिए पुनर्विवाह के स्थान पर संन्यास द्वारा मोक्ष प्राप्त करने के सिद्धांत का प्रतिपादन किया गया। समाज में सती प्रथा का प्रचलन प्रारंभ हो गया। वैदिक काल में उसे संपत्ति संबंधी अधिकार प्रदान नहीं किए गए। पांचवी से बारहवीं शताब्दी तक स्त्रियों की दशा में उतार चढ़ाव दिखाई पड़ता है। इस काल में उनकी दशा निरंतर पतनोन्मुख होती गई। एकमात्र उनके धन संबंधी अधिकार को ही समाज में मान्यता प्रदान की गई। बारहवीं सदी तक आते आते संपूर्ण देश में विधवा के मृत पति पर उत्तराधिकारी होने का सिद्धांत व्यावहारिक रूप से स्वीकार कर लिया गया। बौद्ध युग में स्त्रियाँ प्रायः शिक्षित और विद्वान हुआ करती थीं। विद्या, धर्म एवं दर्शन के प्रति उनकी अगाध रुचि होती थी। बौद्ध साहित्य की शिक्षिकाओं के रूप में भी उन्होंने ख्याति प्राप्त की थी। थेरी गाथा की कवित्रियों में बत्तीस आजीवन ब्रह्मचारिणी और अठारह विवाहित भिक्षुणियाँ थीं। उनमें शुभा, सुमेधा और अनुपमा उच्च वंश की कन्याएँ थीं, जिनसे विवाह करने के लिए राजकुमार और संपत्तिशाली सेठों के पुत्र उत्सुक थे। पृष्ठ दो सौ सत्तावन। भिक्षुणी खेमा उस युग की उच्च शिक्षा प्राप्त स्त्री थी, जिसकी विद्वत्ता की ख्याति दूर दूर तक फैली थी। संयुक्त निकाय से ज्ञात होता है कि सुभद्रा नामक भिक्षुणी व्याख्यान देने के क्षेत्र में प्रसिद्ध थी। राजगृह की संपत्तिशाली सेठ की पुत्री भद्रा कुंडकेश अपनी विद्या और ज्ञान से सबको आकृष्ट करती थी। इस युग में स्त्रियाँ ज्ञान पिपासु थीं तथा अन्वेषण और प्राप्ति में तल्लीन रहती थीं। स्त्री की स्वयं संपत्ति जिस पर उसका अधिकार होता था, स्त्री धन होता था। इस काल में स्त्री धन का क्षेत्र व्यापक कर उसमें उत्तराधिकार एवं विभाजन की संपत्ति को भी सम्मिलित कर दिया गया। मिताक्षरा तथा दायभाग में स्त्री को मृत पति की संपत्ति की पूर्ण उत्तराधिकारी घोषित किया गया, लेकिन जीवन के अन्य क्षेत्र में उनकी दशा दयनीय थी।
उपनयन संस्कार की समाप्ति एवं बाल विवाह के प्रचलन ने उन्हें दयनीय स्थिति में ला दिया था। इस युग में विवाह की आयु घटा दी गई और आठ से लेकर दस वर्ष की आयु में कन्या का विवाह होने लगा। विधवा विवाह बंद हो गया और सती प्रथा का प्रचलन राजपूत काल में प्रारंभ हो गया था। राजपूत वंशों में कन्याओं का विवाह चौदह या पंद्रह वर्ष की आयु में होता था। कई कन्याओं को संरक्षिका के रूप में शासन भार भी ग्रहण करना पड़ता था। उन्हें प्रशासनिक एवं सैनिक विषयों की शिक्षा दी जाती थी। कुछ कुलीन परिवार की कन्याएँ साहित्य की शिक्षा ग्रहण करती थीं। इनमें से कुछ ने काफ़ी ख्याति अर्जित की थी, लेकिन मुस्लिम सत्ता की स्थापना के साथ ही उनकी शिक्षा की स्थिति पतन की ओर अग्रसर होने लगी। उनका कार्यक्षेत्र घर के भीतर तक ही सीमित हो गया। समाज में पर्दा प्रथा का प्रचलन हुआ, जिससे कन्याओं का सार्वजनिक जीवन समाप्त हो गया। स्त्रियों की अज्ञानता के कारण स्मृतिकारों ने ये सिद्धांत प्रतिपादित किया कि पति ही पत्नी का एकमात्र देवता है तथा उसका धर्म केवल उसकी आज्ञा मानना एवं पूजा करना है। कुलीन परिवारों में बहुविवाह का प्रचलन हो गया। बाल विधवाओं की संख्या भी निरंतर बढ़ती गई। आठवीं शताब्दी तक समाज में विधवाओं के मुंडन की प्रथा का भी प्रचलन हो गया। स्त्रियों की शूद्र कोटि में गणना होने के कारण उन्हें वैदिक साहित्य एवं दर्शन के अध्ययन से वंचित कर दिया गया। देश के कुछ भागों में देवदासी प्रथा प्रचलित थी, जिसके अंतर्गत कुमारी कन्याएँ नृत्य गान के लिए मंदिरों को समर्पित की जाती थीं। प्रारंभ में इसका स्वरूप विशुद्ध धार्मिक था, किंतु बाद में ये महिलाओं के देह शोषण का माध्यम बन गया। पृष्ठ दो सौ अट्ठावन। पूर्व मध्यकाल तक आते आते देवदासियों की भूमिका राजाओं और सामंतों की काम वासना को शांत करने तक सीमित हो गई। अलबरूनी लिखता है कि देवदासियाँ अविवाहित सैनिकों की काम पिपासा शांत करने में भी सहायक थीं। दक्षिण में ये प्रथा व्यापक रूप से प्रचलित थी। तंजौर मंदिर में 400 तथा सोमनाथ मंदिर में 500 देवदासियों के होने की सूचना मिलती है। उड़ीसा के मंदिरों में भी देवदासियाँ रहती थीं। ये स्त्रियों की हीन एवं पतनोन्मुख दशा का सूचक है। स्वमूल्यांकित प्रश्न, कृपया निम्न प्रश्नों के समक्ष सत्य अथवा असत्य लिखिए। एक, ऋग्वेद में ऐसी स्त्रियों के नाम मिलते हैं जो विदुषी तथा दार्शनिक थीं। उत्तर, सत्य। दो, थेरी गाथा की कवयित्रियों में बत्तीस आजीवन ब्रह्मचारिणी थी। उत्तर, सत्य। तीन, मिताक्षरा तथा दायभाग में स्त्री को मृत पति की संपत्ति की पूर्ण उत्तराधिकारी घोषित किया गया। उत्तर, सत्य। चार, सोमनाथ मंदिर में 500 देवदासियों के होने की सूचना मिलती है। उत्तर, सत्य। चार दशमलव चार, स्त्री धन।
हिंदू व्यवस्थाकार ने स्त्री धन के अंतर्गत नारी की विभिन्न संपत्ति का उल्लेख किया है। स्त्री की अपनी स्वयं की संपत्ति जिस पर उसका पूर्ण स्वत्व होता है, वो स्त्री धन कहा जाता है। मनु के अनुसार वैवाहिक अग्नि के सम्मुख जो कुछ कन्या को दिया जाता है, जो कन्या को पतिगृह जाते समय मिलता है, जो स्नेहवश उसे दिया जाता है, जो माता पिता और भाई से मिलता है, वो सब स्त्री धन है। भाष्यकार विज्ञानेश्वर ने भी स्त्री धन के छह प्रकार बताए हैं। पिता, माता, भ्राता और पति द्वारा दिया हुआ, अग्नि की सन्निधि में विवाह के समय कन्यादान के साथ प्राप्त तथा अधिवेदन के निमित्त मिला हुआ धन। यही नहीं, विवाह के पश्चात प्रीतिपूर्वक सास, ससुर आदि से पाद वंदनादि प्रथा में स्त्री को जो प्राप्त होता था, वो भी स्त्री धन था। वस्तुतः पति द्वारा स्त्री को दी गई उत्तराधिकार में उसे मिली हुई आदि संपत्ति स्त्री का धन थी। आसुर विवाह में अभिभावक द्वारा कन्या के निमित्त जो धन लिया जाता था, वो स्त्री धन के अंतर्गत आता था। थेरी गाथा से विदित है कि धर्मादिन्ना को उसके पति ने ये निर्देश दिया था कि अपने माता पिता के यहाँ जाते समय जो भी धन वो ले जाना चाहे, ले जाए। इससे ये स्पष्ट होता है कि परिवार की संपूर्ण संपत्ति में स्त्री का भाग होता था और वो अपनी इच्छानुसार उसमें से अपने पास रख सकती थी। स्त्री धन के अंतर्गत परिवार की भूमि के अलावा उसके मूल्यवान वस्त्राभूषण भी होते थे, जिनका वो स्वयं उपयोग करती थी। पृष्ठ दो सौ उनसठ। कात्यायन ने भी स्त्री के स्वामित्व और उसके स्वत्व का प्रतिपादन किया है और मत व्यक्त किया है कि स्त्री अपने स्त्रीधन के साथ अचल संपत्ति को बंधक रख सकती थी अथवा बेच सकती थी। मिताक्षरा और दायभाग दोनों ने कात्यायन द्वारा विवृत स्त्रीधन की सूची देते हुए उसका विमर्श किया है। माता, पिता, पति तथा भाई से जो धन प्राप्त हो, विवाह काल में अग्नि के सम्मुख मातुल आदि द्वारा प्राप्त धन हो, अधिवेदन के निमित्त अधिविन्न स्त्री को पति द्वारा दिया गया धन। उपरोक्त से ज्ञात होता है कि रिक्त या उत्तराधिकार, क्रय, संविभाग, प्रतिग्रह, अधिक्रम से प्राप्त ये सभी स्त्री धन थे। इस प्रकार स्त्री धन के अंतर्गत प्रत्येक प्रकार की संपत्तियों को सम्मिलित कर दिया गया। स्त्री धन को भी दो भागों में विभाजित किया गया है, सौदायिक, असौदायिक। प्रथम वर्ग में माता पिता अथवा पति द्वारा स्त्री को दिए गए उपहार रखे गए तथा इसे उसके पूर्ण अधिकार में कर दिया गया। असौदायिक धन को केवल स्त्री ही इसका उपयोग कर सकती थी। नारद का विचार है कि स्त्री को स्त्री धन में निहित केवल चल संपत्ति को ही बेच सकने का अधिकार होता है। हिंदू व्यवस्थाकारों का मत है कि स्त्री धन का उपयोग स्त्री के अलावा कोई भी अन्य व्यक्ति नहीं कर सकता था, लेकिन आपातकाल में इस धन का उपयोग परिवार का सदस्य कर सकता था। स्वमूल्यांकित प्रश्न, कृपया निम्न प्रश्नों के समक्ष सत्य अथवा असत्य लिखिए। एक, विज्ञानेश्वर ने भी स्त्री धन को पाँच प्रकार का बताया है। उत्तर, असत्य। दो, नारद के अनुसार स्त्री को स्त्रीधन में चल संपत्ति बेचने का अधिकार नहीं है। उत्तर, असत्य।
चार दशमलव पाँच, स्त्री का संपत्ति का अधिकार। स्त्रियों की आर्थिक स्थिति को ध्यान में रखकर हिंदू समाज में उनका संपत्ति विषयक अधिकार स्वीकार किया गया है तथा उन विशेष परिस्थितियों का भी विश्लेषण किया गया है, जिनके कारण संपत्ति में वे अपना हिस्सा प्राप्त करती थीं। वैसे वैदिक कालीन कुछ ऐसे विवरण हैं जो उसके उत्तराधिकार पर आक्षेप करते हैं, किंतु ये अपवाद ही हैं। संपत्ति में प्रायः उसका हिस्सा रहता है। परिवार में वो पुत्र से किसी प्रकार कम नहीं समझी जाती थी। दत्तक पुत्र से श्रेष्ठ पुत्री समझी जाती थी। अपने भाई के न रहने पर पिता की उत्तराधिकारी होती थी। अतः वैदिक युग में स्त्री संपत्ति के अधिकार को माना जाता था। चौथी शताब्दी ईसा पूर्व तक ये व्यवस्था समाज में प्रचलित थी, किंतु दूसरी सदी ईसा पूर्व में आकर स्त्री शिक्षा पर अनेक प्रतिबंध लग गए, जिनके कारण स्त्री का संपत्ति विषयक अधिकार भी क्षतिग्रस्त हुआ। पृष्ठ 260। इस युग में ऐसे अनुदार धर्मशास्त्रकारों के एक वर्ग का आगमन हुआ, जिसने भाई के न रहने पर भी बहन के उत्तराधिकार को स्वीकार किया। आपस्तंभ सूत्र ने ये व्यवस्था दी कि उत्तराधिकारी के अभाव में जब सपिंड व गुरु या शिष्य कोई न हो, तब पुत्री उत्तराधिकारी हो सकती है। यद्यपि उसने पुत्री को उत्तराधिकारी न स्वीकार करके सारी संपत्ति धर्म कार्य में लगा देने के लिए निर्देश दिया है। वशिष्ठ गौतम और मनु ने भी उत्तराधिकारिणी के रूप में पुत्री का कहीं नाम नहीं लिया है। इन व्यवस्थाकारों ने संपत्ति से पुत्री के अधिकार और उसके उत्तराधिकारी के अधिकार को नहीं स्वीकार किया है, परंतु इसके विपरीत दूसरे शास्त्रकारों ने अत्यंत उदारतापूर्वक उत्तराधिकारी होने का मत का प्रतिपादन किया है। महाभारत में उसके इस स्व तत्व को पुत्र के समकक्ष स्वीकार किया गया है और ये कहा गया है कि अगर अभ्रातृका को पूरी संपत्ति नहीं मिलती तो आधी अवश्य मिलनी चाहिए। याज्ञवल्क्य ने दृढ़तापूर्वक पुत्रों के हित में अपना विचार प्रकट किया है तथा निर्देश दिया है कि पुत्र और विधवा के अभाव में पुत्री उत्तराधिकारिणी होगी। बृहस्पति और नारद ने ये तर्क प्रस्तुत किया है कि पुत्री अपने पिता के पुत्र के समान संतान नहीं, फिर पुत्र के न होने पर उसके अधिकारों को कैसे अस्वीकार किया जा सकता है। इस आधार पर कात्यायन जैसे व्यवस्थाकारों ने अपने विचारों का विकास किया तथा पुत्र के अभाव में पिता की संपत्ति में पुत्री के उत्तराधिकारिणी होने के नियम की पुष्टि की। कन्या को पुत्र के हिस्से का चौथाई पाने की संस्तुति जीमूतवाहन और विज्ञानेश्वर दोनों शास्त्रकारों ने की है तथा ये स्पष्ट कर दिया है कि कन्या का परिवार में अधिकार प्राप्त है। निश्चय ही पुत्र के रहते हुए कन्या का संपत्ति में अधिकार वैदिक काल से रहा है। परवर्ती धर्म शास्त्रकारों ने भी इसे स्वीकार किया है। विष्णु और नारद ने कन्या के हिस्से का समर्थन किया है, किंतु उसके द्वारा अपने हिस्से को ले जाने का अनुमोदन नहीं किया है। नारद का अभिमत है कि कन्या उतना ही हिस्सा प्राप्त करे जितना उसके अविवाहित रहने तक व्यय होता है। पिता के दिवंगत हो जाने पर कन्या का विवाह करना पुत्र के परम।